Hello students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम करें हैं class 12th Biology का chapter 2 sexual reproduction in flowering plants का क्विक रिवीजन। यहाँ पर हम वो टॉपिक को रिवाइज करेंगे जहाँ से लास्ट 10 ईयर्स के अंदर जो वो NEET में क्वेश्चन आ चुके हैं। अगर आपको ये चैप्टर डिटेल के अंदर करना है तो आपको आई बटन के अंदर link मिल जाएगा, आप इस चैप्टर को पूरा डिटेल के अंदर कर सकते हैं, जहाँ पे हमने ncert से इसको करवाया और NEET प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी साथ में डिस्कस किए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे आता है sexual reproduction in flowering plants. तो Sexual Reproduction के अंदर तीन इवेंट्स होते हैं, pre fertilization, fertilization, post fertilization events. Okay, सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट से स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे देखिए several hormonal and structural change result in the development of a flower, यानी प्लांट्स के अंदर बहुत सारे हार्मोनल और स्ट्रक्चरल चेंज होते हैं तब जाके एक फ्लावर जो वो डेवलप होता है। अगर हम फ्लावर की बात करें तो flower are the reproductive part of the plant, यानी प्लांट के अंदर जो रिप्रोडक्शन का काम करता है वो कौन करता है, फ्लावर करता है। अब फ्लावर के अंदर टू, टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है एंड्रोशियम जिसे बोलते हैं male reproductive part and gynoecium को बोलते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं हम एंड्रोशियम की। तो एंड्रोशियम के अंदर होते हैं होल ऑफ स्टेमन। यहाँ पे देखिए स्टेमन भी जो है वो दो चीज़ों से मिलकर बनता है, एक होता है आपका फिलामेंट जो होता है long and slender stalk, and a second होता है एंथर जिसे बोलते हैं बाइलोब्ड स्ट्रक्चर। ओके, जो अभी आपका फिलामेंट है इसके दो एंड होते हैं, एक होता है प्रॉक्सिमल एंड, सेकंड होता है टर्मिनल एंड। तो जिसका प्रॉक्सिमल एंड है वो अटैच होता है, देखिए proximal end of the filament is attach to the thalamus और द पेटल, यानी जो फ्लावर का या तो थैलेमस या फिर पेटल है उससे अटैच होता है प्रॉक्सिमल एंड। और यहाँ से आपका NEET 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। ओके, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एंथर के बारे में। तो एंथर जो टिपिकल एंथर होता है वो कैसा होता है, बाइलोब्ड होता है और डाईथीकस स्ट्रक्चर होता है। ओके, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हम जो हमारा स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोरेंजिया होता है वो कैसा होता है। तो यहाँ से देखिए NEET 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए microsporangia is surrounded by 4 wall layers. तो यहाँ पे टोटल 4 वॉल लेयर्स होती है, epidermis, endothecium, middle layer and tapetum. Okay, तो जो आउटर 3 लेयर्स होती है वो तो होती है प्रोटेक्टिव नेचर के अंदर। ओके, और यहाँ पर जो आपकी इनर लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं टेपेटम, तो tapetum layer provide the nourishment to the developing pollen grain, या जो पोलन ग्रेन अंदर डेवलप हो रही है तो उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करने का जो लेयर काम करती है वो कौन सी करती है, टेपेटम लेयर करती है। बाकी जो आउटर 3 लेयर होती है वो प्रोटेक्टिव नेचर की होती है। ओके, अब हम बात कर लेते हैं माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, यानी जो पोलन ग्रेन होता है उनका डेवलपमेंट कैसा होता है। तो यहाँ पे देखिए माइक्रोस्पोरोजेनेसिस लिखा हुआ है, यहाँ से आपका NEET 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए process of formation of microspore from PMC pollen mother cell, यानी जो पोलन बनती है वो किससे बनती है, पोलन मदर सेल से बनती है, ये याद रखना। Okay, as the development occur in the anther the sporogenous tissue undergo meiosis to form microspore tetrad, यानी जो स्पोरोजीनस टिश्यू के सेल्स होते हैं जिसे आप पोलन मदर सेल भी बोल सकते हो, माइक्रोस्पोर मदर सेल भी बोल सकते हो, वहाँ पर जो वो मियोसिस होती है और उसके बाद बनती है माइक्रोस्पोरो टेट्राड। और जो ये आपके माइक्रोस्पोर टेट्राड है वो क्या होते हैं, आगे जाके give rise to the यहाँ पर ये जो स्पोरोजिनस टिश्यू जो टेट्राड बनाता है वही आके जाके क्या बनता है, आपका पोलन ग्रेन बनता है। लिखा हुआ देखिए, as the anther mature the microspore get detach from each other and the pollen grain are developed. अब हम बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन कैसा होता है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका पोलन ग्रेन होता है वो मेल गेमीट को रिप्रेजेंट करता है, ये स्पेरिकल होता है और यहाँ पर टू वॉल लेयर होती है। जो आउटर वॉल लेयर होती है वो होती है एक्साइन की और इंटरनल लेयर जो होती है उसको बोलते हैं एंटाइन। तो यहाँ पे देखिए जो आउटर लेयर है जो आपकी एक्साइन है वो हार्ड लेयर होती है और स्पोरोपोलिनिन से बनती है, which is extremely resistant and can withstand high temperature, acidic and alkaline condition. तो ये जो स्पोरोपोलिनिन होता है वो हाईली रेजिस्टेंस होता है, चाहे वहाँ पर हाई टेम्परेचर हो, चाहे एसिडिक मीडियम हो, चाहे एल्कलाइन मीडियम हो या फिर कोई अदर नेचुरल एंजाइम हो, सबसे जो है वो रजिस्ट कर सकता है। इसके बाद बात करते हैं कि जो पोलन ग्रेन होता है वो वेल प्रिजर्व होता है as fossil because of the presence of sporopollenin. यानी पोलन ग्रेन को आप फॉसिल की तरह भी वेल प्रिजर्व कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे जो स्पोरोपोलिन है वो एक्सट्रीमली रेजिस्टेंस है। यहाँ पे आपके NEET 2016 और 18 में क्वेश्चन आ चुके हैं। ओके, अब हम बात करें यहाँ पे देखिए in 60% of the angiosperm, जो 60% एंजियोस्पर्म होते हैं वहाँ पे pollen grain are cell at the two cell stage. वहाँ पर जो पोलन ग्रेन शेड होते हैं वो केवल टू सेल स्टेज में होते हैं। ओके, एक वेजिटेटिव सेल होता है एंड सेकंड होता है generative cell. In other generative cell undergo mitosis to form two male gametes that is three cell stage. और जो अदर्स होते हैं बाकी 40% जो होते हैं उनके अंदर जब शेड होता है पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन यानी फ्लावर से निकलता है उस टाइम जो वो थ्री सेल में हो जाता है क्योंकि जनरेटिव सेल के अंदर माइटोसिस होती है और थ्री सेल स्टेज बन जाती है। ओके, इसके अलावा देखिए NEET 2018 में भी क्वेश्चन आया हुआ है, it is possible to store pollen grain of a large number of species of year in liquid nitrogen. यानी जो पोलन ग्रेन है उसको बहुत लंबे टाइम तक जो हम रख सकते हैं। ओके, वहाँ पर किस टेम्परेचर पे लिक्विड नाइट्रोजन का टेम्परेचर क्या होता है, minus one ninety six degree Celsius होता है। अब हम बात कर लेते हैं गाइनोशियम की। गाइनोशियम क्या है, यहाँ पे आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का। ओके, तो अब यहाँ से आपका मेगास्पोरेंजियम की बात करते हैं। तो मेगास्पोरेंजियम को क्या बोलते हैं हम, कॉमनली कॉल्ड ओव्यूल। जो मेगास्पोरेंजियम होता है उसको कॉमनली हम ओव्यूल बोलते हैं। यहाँ से आपका NEET 2013 और 16 के अंदर क्वेश्चन आ चुका है। अब अगर हम बात करें मेगास्पोरोजेनेसिस की, यानी जो आपका फीमेल गेमेट बनता है तो वहाँ पे होते हैं मेगास्पोर मदर सेल और वो कन्वर्ट होते हैं मेगास्पोर के अंदर बाय प्रोसेस ऑफ मेगास्पोरोजेनेसिस। यहाँ पे जो आपका मेगास्पोर मदर सेल है is large and contain a dense cytoplasm and a prominent nucleus. Okay, यहाँ पर डेंस साइटोप्लाज्मा होता है, लार्ज न्यूक्लियस होती है। It undergo meiosis to produce four megaspore. यहाँ पे मियोसिस होती है और फोर मेगास्पोर बनते हैं। यहाँ से आपका NEET 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। अब हम बात कर लेते हैं फीमेल गेमिटोफाइट की। ओके, यहाँ पे देखिए the functional megaspore developed into female gametophyte. यहाँ पे जो आपके फोर जो मेगास्पोर बने थे उनमें से एक केवल वन मेगास्पोर जो वो फंक्शनल रहता है, अदर थ्री जो होते हैं वो डीजनरेट हो जाते हैं। जो यहाँ पर फंक्शनल मेगास्पोर होता है वही डेवलप होता है फीमेल गेमिटोफाइट यानी एम्ब्रियोसेक के अंदर। फीमेल गेमिटोफाइट को हम एम्ब्रियोसेक भी बोलते हैं। यहाँ से आपका NEET 2017 में क्वेश्चन आ चुका है।
अब हम बात कर लेते हैं पॉलिनेशन की। तो पॉलिनेशन जो होता है वो थ्री टाइप्स का होता है आपका, ऑटोगेमी, जेटिनोगेमी एंड जीनोगेमी। यहाँ से देखिए आपका NEET 2013 में 14 में क्वेश्चन आ चुके हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑटोगेमी। ऑटोगेमी क्या होता है? It is the transfer of pollen grain from anther to the stigma of the same flower. यानी अगर सेम फ्लावर के ऊपर ही हम पोलन ग्रेन ट्रांसफर करें उसको बोलते हैं ऑटोगेमी। ओके, अब यहाँ पे देखिए कुछ प्लांट्स है लाइक वियोला ऑक्जेलिस, यहाँ पे टू काइंड ऑफ फ्लावर बनते हैं। जो आपके वियोला ऑक्जेलिस है, कॉमेलिना है, यहाँ पे टू टाइप के फ्लावर जो है वो डेवलप होती है। एक होता है चेस्मोगेमस, सेकंड होता है क्लिस्टोगेमस। चेस्मोगेमस वो होता है जो ओपन फ्लावर होता है, veg well exposed anther and stigma होते हैं। क्लिस्टोगेमस के अंदर जहाँ पे do not open at all, वो जो क्लिस्टोगेमस फ्लावर होता है, क्लिस्टो यानी क्लोज फ्लावर जो होता है वो कभी भी ओपन नहीं होता और वहाँ पे केवल और केवल ऑटोगेमी हमें देखने को मिलती है। अब जो आपके क्लोज फ्लावर होते हैं cleistogamous flower produce assured seed set even in the absence of pollinator, यानी यहाँ पर जो है वो सीड लगेंगे ही लगेंगे, चाहे वहाँ पे पोलिनेटर हो चाहे ना हो। तो यहाँ से ये याद रखना। ओके, अब हम बात कर लेते हैं जेटिनोगेमी की। और जीटिनोगेमी आपका A I P M T two thousand ten और NEET 2014 में क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पे देखिए it is the transfer of pollen grain from anther of one flower to the stigma of the another flower of the same plant. यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, मान लीजिए ये प्लांट है बट इस पर फ्लावर अलग अलग हो सकते हैं, तो फ्लावर जो है वो तो अलग अलग है बट प्लांट जो है वो सेम होता है किसके अंदर, जेटिनोगेमी के लिए। तो genetically it is similar to autogamy but is require pollinating agents. अगर हम जेनेटिकली देखें तो ये ऑटोगेमी जैसी सेम होती है बट यहाँ पे पोलिनेशन एजेंट जो है वो रिक्वायर होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एजेंट्स ऑफ पोलिनेशन की। तो यहाँ पे agents of pollination two type के होते हैं, एबायोटिक एंड बायोटिक। एबायोटिक के अंदर आपका आता है एयर एंड वाटर, ओके, और बायोटिक के अंदर आता है आपका एनिमल्स। तो अगर हम यहाँ पे पहले आता है यहाँ पे विंड के द्वारा, फिर आता है आपका वाटर के द्वारा। तो जो वाटर के द्वारा पोलिनेशन, यहाँ से आपका क्वेश्चन आ चुका है। देखिए in a majority of the water plants like water hyacinth and water lily, flower emerge above the water level and are pollinated by insect और wind as most of the land plants. ये इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर जो आपके वाटर हाइसिंथ और वाटर लिली जो प्लांट्स है, ओके, वो है तो एक्वेटिक प्लांट, बट जहाँ पे इनका जो फ्लावर होता है वो वाटर लेवल से अबव आ जाता है और यहाँ पे जो पोलिनेशन होता है वो वाटर के थ्रू नहीं होता, इंसेक्ट या फिर विंड के थ्रू होता है। ओके, अब हम बात कर लेते हैं पोलिनेशन बाय एनिमल्स। यहाँ पे भी देखिए 16 और 17 में क्वेश्चन आ चुके हैं। सबसे पहले देखिए majority of the flowering plants use butterfly. ज़्यादातर जो flowering plants होते हैं वो बटरफ्लाइज, बीज, वास्प वगैरह को पोलिनेशन के अंदर यूज़ करते हैं। But even large animals such as some as primates, आपके lemur, arboreal, tree dwelling rodents, even reptile भी आपका यूज़ हो सकता है, गीगो लिजार्ड या फिर गार्डन लिजार्ड। इसके अलावा have been reported as pollinator in some species. तो यानी जो लार्ज एनिमल्स है वो भी पोलिनेशन करवा सकते हैं। यहाँ पे आपका NEET 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अलावा देखिए attractant and reward are required for entomophily insect pollination. जो इंसेक्ट के द्वारा पोलिनेशन होता है उसको बोलते हैं एंटेमोफिली। तो यहाँ पे अट्रैक्टेंट यानी जो फ्लावर का अलग अलग कलर होता है और रिवार्ड होता है, ओके, ये दिए जाते हैं। यहाँ पे आपका NEET 2017 में क्वेश्चन आ चुका है।
अब देखिए NEET 2018 में भी यहाँ से एक क्वेश्चन आ चुका है। A symbiotic relationship exist between the plant yucca and the pollinator moth. तो जो यूका प्लांट है और मोथ जो है उनके बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप देखने को मिल जाता है। The moth is depend on the plant since the moth deposit its egg in the locule of the ovary. Moth क्या करता है, वो फ्लावर के अंदर जाकर वहाँ पे जो ओवरी के अंदर जो जो लोक्यूल होता है, जो खाली जगह होती है, वहाँ पर अपने एग्स दे देता है। And in return the plant pollinated by the moth. और इसके विपरीत क्या होता है, यहाँ पे प्लांट को क्या फ़ायदा होता है कि यहाँ पर जो प्लांट का पॉलिनेशन हो जाता है। This can not be complete their life cycle without each other, और ये अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं एक दूसरे के बिना। ओके, अब हम बात कर लेते हैं आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। यहाँ पे भी देखिए आपका NEET 2013 और 17 में क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पे सिंपल सा होता क्या है कि आउट ब्रीडिंग का डिवाइसेस का मतलब होता है जो सेल्फ पॉलिनेशन बार बार हो रही है, यानी जो ऑटोगेमी हो रही है, उससे इनब्रीडिंग डिप्रेशन आ जाता है और उसी को कैसे हम स्टॉप करें, कैसे रोकें उसको। तो देखिए ways to prevent both autogamy and geitonogamy, यानी कुछ ऐसे वेज जिसके द्वारा हम ऑटोगेमी और जिटेनोगेमी को रोक सकते हैं। फर्स्ट है presence of the male and female flower on different plant, यानी जो मेल और फीमेल है वो अलग अलग प्लांट पे लगे। Such that each plant is either male और female, that is dioecious condition, यानी एक प्लांट पे या तो मेल या केवल फीमेल मिले। This mechanism is present in several species of papaya. तो पपाया की बहुत सारी स्पीसीज के अंदर ये देखने को मिल जाता है। NEET 2013 और 17 में क्वेश्चन आया हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं पोलन पिस्टल इंटरेक्शन की। यहाँ से आपका NEET 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पे देखिए होता क्या है, is the pollen is of the wrong type the pistil prevent pollen germination, यानी अगर वहाँ पे स्टिग्मा के ऊपर अगर रॉन्ग टाइप का पोलन ग्रेन आ चुका है तो पिस्टल क्या करती है, उस पोलन ग्रेन को जर्मिनेट नहीं करने देती है। This interaction is mediated by the chemical components of the pollen and the pistil. ये होता है कैसा कि कुछ केमिकल रिलीज होते हैं उसकी वजह से वो समझ जाते हैं कि यहाँ पर राइट टाइप का पोलन ग्रेन है या नहीं है। ओके, अब यहाँ से देखिए आपका A I P M T two thousand ten में और NEET 2014-15 में क्वेश्चन आया हुआ, काफ़ी important. Many recent study have shown that the filiform apertures present at the micropylar part of the synergid guide the entry of the pollen tube. तो यहाँ पे एक माइक्रोपाइलर पार्ट जो होता है वहाँ पे फिलीफॉर्म अपरेचस होता है सिनर्गिड सेल के पास में, और जो फिलीफॉर्म अपरेचस होता है वो क्या करता है, जो पोलन ट्यूब आ रही है उसकी एंट्री को गाइड करता है कि उसको कहाँ पर जाना है, एग सेल के पास या सेंट्रल सेल के पास। ओके, अब हम बात कर लेते हैं आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन से इतने नहीं आए हैं, डबल फर्टिलाइजेशन से आपके NEET 2018, 17, 19 में क्वेश्चन आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए होता क्या है डबल फर्टिलाइजेशन, सिंपल से समझिए। यहाँ पर टू मेल गेमेट्स होते हैं। कितने मेल गेमेट्स आते हैं, टू मेल गेमेट्स आते हैं। देखिए लिखा हुआ है release the two male gametes, तो यहाँ पे टोटल टू मेल गेमेट्स आते हैं। One of the male gamete move toward the egg cell and fuse with it and complete the syngamy to form the zygote. यानी जो पहला मेल गेमेट होता है वो एग सेल के साथ फ्यूज करता है, जाइगोट बनाता है। The other male gamete fuse with the two polar nuclei and form the triploid primary endosperm nucleus. This is termed as the triple fusion. और जो सेकंड होता है वो सेंट्रल सेल के साथ जो ट्रिप्लॉइड बना लेता है, ओके, पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज करता है गेमेट और वहाँ पे पैन बन जाते हैं, यानी आपका प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बन जाता है और इसको बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन।
अब यहाँ पे देखिए क्योंकि टू काइंड ऑफ फ्यूजन हो रही है, एक तो आपकी सिनगेमी हो रही है जहाँ पे जाइगोट बन रहा है, सेकंड आपकी ट्रिपल फ्यूजन हो रही है जहाँ पे पेन बन रहा है। तो यहाँ पे syngamy and triple fusion take place, the process is known as double fertilization, क्योंकि यहाँ पे टू फर्टिलाइजेशन हो रही है, एक सिनगेमी की और एक ट्रिपल फ्यूजन की। Is characteristics of the flowering plant, और flowering plant के अंदर ही हमें डबल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। अब यहाँ पे लिखा भी हुआ है देखिए, it is exhibited by the angiosperm flowering plant. तो ये flowering plant के अंदर ही हमें डबल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। NEET 2017 में क्वेश्चन आ चुका है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की, और पोस्ट फर्टिलाइजेशन के अंदर सबसे पहला आता है फॉर्मेशन ऑफ एंडोस्पर्म, और यहाँ पे आपका NEET 2015 और 16 में क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पे देखिए जो कोकोनट वाटर होता है, the coconut water from tender coconut that you are familiar with is nothing but the free nuclear endosperm. जो कोकोनट के अंदर जो कोकोनट वाटर होता है, ओके, वहाँ पर क्या होता है, सिंपल सा फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। वो क्या होता है, फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है, made up of thousand of nuclei. वहाँ पर बहुत सारी न्यूक्लियस जो उसके अंदर प्रेजेंट होती है। And the surrounding white kernel is a cellular endosperm. और जो वाइट कर्नल होता है साइड के सा-, साथ में, वो क्या होता है, केवल और केवल सेलुलर एंडोस्पर्म होता है। अब हम बात कर लेते हैं डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो की। तो यहाँ से भी आपका देखिए NEET 2015 और 16 में क्वेश्चन आ चुका है। In a monocot embryo there is only one cotyledon, in grass it is known as scutellum. तो मोनोकोट के अंदर जो वो केवल और केवल एक कोटिलेडन देखने को मिलता है और उस कोटिलेडन को हम बोलते हैं scutellum, and is situated at one side of the embryonal axis. और ये केवल एक साइड में होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस के। यहाँ से आपका NEET 2015 और 16 में क्वेश्चन आ चुका है। तो याद रखना जो मोनोकोटिलेडन होता है उसके अंदर जो कोटिलेडन होता है उसको बोलते हैं हम स्कूटेलम। अब हम बात कर लेते हैं सीड्स एंड फ्रूट्स की। तो यहाँ पे अगर डेवलपमेंट ऑफ सीड्स देखें तो यहाँ पे देखिए NEET 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। Seeds are fertilized ovule that develop inside a fruit. तो सीड्स क्या है, आपके जो ओव्यूल्स होते हैं वो ही फर्टिलाइज होने के बाद सीड बनते हैं और यहाँ पे ये फ्रूट के अंदर ही बनते हैं। आगे लिखा है some seed such as black pepper and wheat have remnants of nucellus known as perisperm. तो कुछ एक सीड होते हैं जैसे आपका ब्लैक पेपर हो गया, वीट हो गया, तो यहाँ पे जो न्यूसिलस पार्ट होता है वो जो है वो थोड़ा सा बच जाता है और उसी को बोलते हैं पेरिस्पर्म। तो यहाँ से आपका NEET 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। अब हम बात कर लेते हैं डेवलपमेंट ऑफ फ्रूट्स की। तो यहाँ पे आपका NEET 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। देखिए some fruit develop without fertilization, कुछ ऐसे फ्रूट होते हैं जो विदाउट फर्टिलाइजेशन डेवलप होते हैं, are known as parthenocarpic fruit. तो उनको बोलते हैं पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। अगर आपको कहीं भी वर्ड आ जाए पार्थेनो, इसका मतलब समझ जाना विदाउट फर्टिलाइजेशन, कार्प का मतलब समझ जाना फ्रूट। तो विदाउट फर्टिलाइजेशन जो फ्रूट डेवलप हो रहे हैं, ओके, एग्जाम्पल लिखा हुआ है बनाना, तो उनको बोलते हैं पार्थेनोकार्पिक, और यहाँ पे उसका एग्जाम्पल दिया है बनाना के अंदर ऐसा देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एपोमिक्सिस एंड पॉलीएम्ब्रियो की। तो देखिए some plant produce seed without fertilization, दोनों में डिफरेंस समझना। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन फ्रूट बन रहे हैं, यहाँ पे विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड बन रहे हैं। This process of seed formation is known as apomixis. और अगर विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड बन रहे हैं तो उसको बोलते हैं हम एपोमिक्सिस। ओके, तो ये सब कुछ था आज की वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।